स्प्लिट का उप्योग करने के लिए सबसे पहले आपको यह सुनिश्चित करना होगा कि आपके पास स्मार्ट वॉलेट एप का नवीनतम वर्जन है और यदि नहीं तो एप को अपडेट करें। ऐसा करने के लिए एप्लिकेशन स्टोर पर जाएं। सर्च बार में स्मार्ट वॉलेट दर्ज करें और अपडेट बटन पर क्लिक करें। यह भी ध्यान रखें कि प्राइस प्राप्त करने के लिए आपका वॉलेट एक्टिव होना चाहिए। Activate करने के लिए आपके पास अपने balance पर smart coin होने चाहिए. Activation के लिए एक coin पर्याप्त है, हालांकि एक सफल split के लिए हम smart coin की पर्याप्त आपूर्ती की सलाह देते हैं, क्योंकि वे split contract के निश्पादन के लिए आवश्यक हैं. इसलिए अपने app को update करना सुनिश्चित करें और सुनिश्चित करें कि आपके balance में smart coin हैं और अपना wallet खोलें. आपके पास जो भी token हैं इसके आधार पर split या US split पर क्लिक करें. आपकी balance राशी और transaction history के बारे में विस्तरित जानकारी के साथ एक screen खुलेगी. splitting में भाग लेने के लिए splitting बटन पर क्लिक करें. ये आपके balance के ठीक नीचे स्थित है. हम तुरंत आपका ध्यान इस तत्य की और आकरशित करते हैं. कि splitting के लिए balance राशी पर smart coin की उपस्थिती की आवश्यक्ता होती है. split contract के निश्पादन के लिए भुगतान करने में इनकी जरूरत होती है. यदि आपके पास परियाप्त मात्रा में smart coin नहीं है, तो आपसे अपना balance टॉप अप करने के लिए कहा जाएगा. यदि balance राशी पर परियाप्त coin उपलब्ध हैं, तो वर्तमान splitting status के बारे में जानकारी के साथ एक window खुलेगी. खुलने वाली screen पर आपको निमन लिखित जानकारी तक पहुँच प्राप्त होगी. My splits, आपके balance में split token की संख्या. Total supply splits, blockchain में split token की total संख्या. Daily reward, split holders के बीच वितरित ultima token की दैनिक संख्या. Current block, blockchain में वर्तमान block दिखाता है. Final block, वर्तमान halving period के लिए अंतिम block दिखाता है. My estimated reward, split में भाग लेने वाले सभी प्रतिभागियों के लिए इनाम का अनुमानित मूल्य. क्रिपया ध्यान दें कि यदि आपको 24 घंटे के अंदर-अंदर अपने address पर token प्राप्थ हुए हैं, तो आप इनाम का दावा नहीं कर पाएंगे. यह जानने के लिए कि कौन से token splitting के लिए तैयार हैं, My splits पर क्लिक करके split details section पर जाएं. आप देखेंगे कि कौन से token reward प्राप्थ करने के लिए तैयार हैं और कौन से नहीं. बेशक, आप इनाम का दावा कर सकते हैं. लेकिन यह केवल उन्हीं splits को दिया जाएगा, जो 24 घंटे से ज्यादा पुराने हैं. वहीं, इनाम का दावा करने के बाद, सभी split token की IU reset कर दी जाएगी. यह सुनिश्चित करने के बाद कि सभी token तैयार हैं. स्क्रीन के उपरी बाएं भाग में, एरो पर क्लिक करके splitting section पर लोटें, और blockchain से reward का अनुरोध करने के लिए, claim reward बटन पर क्लिक करें. एक push current screen दिखाई देगी. कृपिया smart में कमीशन के बारे में चेतावनी पर ध्यान दें. यह 100 smart तक पहुँच सकता है. यदि आपके balance में कम smart है, तो contract के लिए जरूरी उर्जा की कमी के कारण आपके reward के दावे को blockchain द्वारा पूरा नहीं किया जा सकता है. इसलिए, हम आपके smart balance को reserve से फिर से भरने की सलाह देते हैं. इसलिए, सुनिश्चित करें कि आपके wallet में पर्याप्त smart coin है. यह push-t करने वाले box को चेक करें कि आप product के उपयोग की शर्तों से सहमत हैं. और confirm button पर click करें. तैयार है. आपने सफलता पूर्वक अपने reward का दावा कर लिया है. आपको बस OK button पर click करना है. और ultimate token screen खुल जाएगी. वहाँ आप अपना reward देख सकते हैं. हमारे guide के आखिरी में हम आपका ध्यान उन नियमों की और आकर्शित करते हैं जो आपको product के साथ काम करते समय जानना चाहिए. Split token का कोई भी outgoing transaction भले ही वह 1000 में एक हो. सभी token की IU reset कर देता है. यदि आपके wallet में अलग-अलग समय पर आने वाले split token हैं, तो वे अलग-अलग समय पर आपका reward प्राप्त करने के लिए तयार होंगे. Split token के लिए new thumb IU 24 घंटे है, इसलिए यदि आप reward का दावा करते हैं और आपके पास ऐसे token हैं जो इसके लिए तयार नहीं हैं, वे 24 घंटे से कम पुराने हैं, तो उन्हें उन tokenों के साथ reset कर दिया जाएगा, जो reward प्राप्त करने के लायक है. Splitting में भाग लेना और हर दिन अपने reward का दावा करना न भूलें. आपको काम्याबी मिले, यदि आपके कोई सवाल हैं, तो क्रिप्या सपोर्ट से संपर्क करें और हमें आपकी मदद करने में खुशी होगी.